पूर्व मुख्यमंत्री और pdp की अध्यक्षा महबूबा मुफ्ती ने delimitation कमीशन के साथ मुलाकात करने से इनकार किया। उनने कहा, delimitation कमीशन से हम मुलाकात नहीं करेंगे, और वजह भी बताई कि चूंकि Jammu Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 को हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है, तो उसी एक्ट के तहत बनाए गए delimitation के साम-, कमीशन के सामने जाना हम ठीक नहीं समझते। ये बात पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती और pdp अध्यक्षा महबूबा मुफ्ती ने पत्रकारों के साथ बातचीत करते हुए भी कहा, और उनके दाएं बाएं जो लोग रहते हैं उन लोगों ने भी ये बात बार-बार रीइटरेट की कि इन्हीं कारणों से पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती delimitation कमीशन के सामने नहीं गई। Delimitation कमीशन के सामने जाना या ना जाना, ये अधिकार और इस पर सोच विचार करके जाना है या नहीं जाना है, ये फैसला लेने का अधिकार केवल pdp के नेताओं के पास ही है। लेकिन आम आदमी ये सवाल पूछता है कि Jammu Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के तहत Jammu Kashmir को Jammu Kashmir और लद्दाख दो यूनियन टेरिटरीज में बांटा गया। Jammu Kashmir को दो यूनियन टेरिटरीज में बांटने के बाद डीडीसी के चुनाव हुए। डीडीसी का इंस्टीट्यूशन जो है वो Jammu Kashmir में Jammu Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के एप्लीकेबल होने के बाद ही आया। डीडीसी के चुनाव में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी गुपकार अलायंस का हिस्सा बनकर चुनाव में तो उतर गई। उस समय ये सोच विचार क्यों नहीं आया? उसके बाद 24 जून 2021 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस समय आमंत्रण दिया Jammu Kashmir के पूर्व मुख्यमंत्रियों को, पूर्व उप मुख्यमंत्रियों को और उन राजनीतिक दलों के अध्यक्षों को जिन्होंने डीडीसी के चुनाव में अच्छा खासा मत लिया था, तो आपने वो आमंत्रण स्वीकार भी किया और आप दिल्ली भी गए। हालांकि आमंत्रण स्वीकार करने से पहले आपने सारी की सारी जिम्मेदारी उस आमंत्रण को स्वीकार करने की नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता और नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के ऊपर डाल दी। आपने कहा कि हम तो जाना नहीं चाहते थे, लेकिन डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने ये कहा कि जाना पड़ेगा, तो उसके चलते हम भी दिल्ली गए और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, एमओएस इन पीएमओ डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इन सब से हमने वहां पर मुलाकात की। ये जो मुलाकात ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हुई, ये मुलाकात भी Jammu Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 के Jammu Kashmir पर एप्लीकेबल होने के बाद ही हुई है और उसी के नतीजे में हुई है। इस मुलाकात में भी आपने हिस्सा लिया। लोग ये सवाल भी पूछते हैं कि आने वाले कल में असेंबली के चुनाव Jammu Kashmir में होंगे। आपने ये कहा है कि मुख्यमंत्री के तौर पर अगर चुनाव हम जीत भी जाते हैं तो मैं मुख्यमंत्री नहीं बनूंगी, लेकिन आप ये नहीं कह रही हैं कि आप चुनाव में हिस्सा नहीं लेंगी। Jammu Kashmir के एप्लीकेबल होने के बाद ही चुनाव होंगे।
उस केस के ऊपर अभी तक सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग क्यों नहीं शुरू हुई? ये सारे सवाल भी एक आम आदमी पूछता है। और इन्हीं सारे सवालों के बीच में एक आम आदमी ये पूछता है कि आप delimitation कमीशन के समक्ष तो नहीं गए, लेकिन आपने बाकी जितनी भी चीज़ें Jammu Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन को लेकर हुई, चाहे वो डीडीसी के चुनाव हैं, चाहे बीडीसी के चुनाव हैं, चाहे पंचायत के चुनाव हैं, भले ही आप ये कहें कि आपके लोगों ने चुनाव नहीं लड़ा, आपकी पार्टी ने चुनाव नहीं लड़ा, सत्य तो ये है कि आपके वर्करों ने चुनाव भी लड़ा, आपकी पार्टी ने चुनाव भी लड़ा, आपने चुनाव में हिस्सा भी लिया और आज डीडीसी का चेयरपर्सन आपका भी है। तो इसका मतलब क्या है कि Jammu Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के नतीजे में जो इंस्टीट्यूशन बने, उन इंस्टीट्यूशनों को मजबूत करने के लिए आप चुनाव में हिस्सा लेती हैं, लेकिन delimitation कमीशन जो Jammu Kashmir की कॉन्स्टिट्यूंसीज को डीलिमिट करेगा, नए तरीके से करेगा और 2011 के सेंसस की बेसिस पर करेगा, आप उस delimitation कमीशन के समक्ष जाकर अपनी बात रखने के लिए तैयार नहीं हैं। कई लोग तो ये भी कह रहे हैं ये प्रेशर टैक्टिक है। प्रेशर टैक्टिक इस चीज़ को लेकर है कि जब delimitation कमीशन कॉन्स्टिट्यूंसीज को डीलिमिट करना शुरू करे, अगर उसको किसी भी समय ये नज़र आता है कि जम्मू के साथ या कश्मीर के साथ किसी भी संभाग के साथ किसी भी तरह का कोई भी भेदभाव हुआ है और उस भेदभाव को दूर करने की ज़रूरत है, और भेदभाव दूर करने के लिए कुछ सीटें एक जम्मू संभाग की या कुछ सीटें कश्मीर संभाग की कम या ज़्यादा हो सकती हैं, आप शायद वो जो सीटें कम या ज़्यादा होंगी वो ना हो, और परिसीमन जब होने भी लगे तो परिसीमन कमीशन को ये पता हो कि कई राजनीतिक दल ऐसे हैं जो शक को शुबा की नज़र से उनको, उनके ऊपर शक को शुबा की नज़र से उनको देख रहे हैं। लोग ये कह रहे हैं कि शायद ये भी एक कारण हो सकता है कि आप delimitation कमीशन के समक्ष नहीं गए, मगर हिपोक्रेसी तो सामने दिख रही है कि Jammu Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत बनने वाले इंस्टीट्यूशंस पर आपको विश्वास है और Jammu Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत ही बनाए गए delimitation कमीशन के साथ आप समक्ष जाकर आप अपनी बात रखने के लिए तैयार नहीं हैं। तो क्या कल जब कॉन्स्टिट्यूंसीज डीलिमिट हो जाएंगी, कमीशन की रिपोर्ट आ जाएगी, 90 कॉन्स्टिट्यूंसीज वाला Jammu Kashmir यूनियन टेरिटरी बन जाएगा, आप चुनाव में हिस्सा नहीं लेंगी? क्या आप ऐसा करेंगी? और अगर आप चुनाव में हिस्सा नहीं लेंगी तो क्या आपके साथी doctor Farooq Abdullah national conference से, अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस, सीपीआईएम, सीपीआईएम के साथ में Jammu Kashmir पीपल्स मूवमेंट, क्या ये राजनीतिक दल भी चुनाव में हिस्सा नहीं लेंगे? आपको भारत सरकार की नीयत के ऊपर शक है। उसी शक के चलते आप delimitation कमीशन से मिलना नहीं चाहते, लेकिन चुनाव आते हैं तो आप चुनाव लड़ना लड़ते हैं। और जब आपसे ये पूछा जाता है कि आपने डीडीसी के चुनाव क्यों लड़े, आपके लोगों ने बीडीसी में चुनाव लड़े, पार्टी के फ्लैग के ऊपर ना लड़े हों, पार्टी के निशान के ऊपर ना लड़े हों, लेकिन जिन जिन कॉन्स्टिट्यूएंसियों में pdp के नेताओं ने चुनाव लड़े हैं उन सभी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में सबको पता है कि ये वर्कर कौन सी पार्टी के साथ ताल्लुक रखता है। आप चुनाव लड़ेंगे लेकिन delimitation कमीशन से मुलाकात नहीं करेंगे। साफ तौर पर यह दर्शाता है बात कुछ और है और आप कर कुछ और रहे हैं। और एक और बात, आम आदमी ये भी समझना चाहता है, दफा 370 हो, 35 ए हो और या Jammu Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 हो, यही लड़ाई नेशनल कॉन्फ्रेंस भी कहती है हम लड़ रहे हैं, अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस भी यही लड़ाई लड़ रही है, Jammu Kashmir पीपल्स मूवमेंट भी यही लड़ाई लड़ रहा है, सीपीआईएम भी यही लड़ाई लड़ रहा है। लेकिन वो delimitation कमीशन के साथ मुलाकात करते हैं, delimitation कमीशन के सामने अपनी सारी बातें रखते हैं। और यही क्यों, Jammu Kashmir अपनी पार्टी भी कहती है कि 370 और 35 ए के लिए हम लोग लड़ाई लड़ेंगे, लेकिन पहले स्टेटहुड रिस्टोर होनी चाहिए। यानी जिन दलों के साथ मिलकर आपने गुपकार अलायंस बनाया है वो दल भी 370 की लड़ाई लड़ रहे हैं, मगर delimitation कमीशन से जाकर मिलते हैं। और आप भी 370 की लड़ाई लड़ रही हैं, मगर आप delimitation कमीशन के साथ मिलना नहीं चाहती हैं, लेकिन गुपकार अलायंस में आप बने रहेंगे। ऐसा विरोधाभास जब एक आम आदमी को दिखता है तो वो कहने पर मजबूर होता है ये सब कोरी राजनीति है, राजनीति के अलावा ये कुछ भी नहीं। आप जो कुछ कर रहे हैं अपने राजनीतिक वर्चस्व को कश्मीर घाटी में बचाने के लिए कर रहे हैं। आने वाला कल बड़ा इंटरेस्टिंग होने जा रहा है और pdp और पीडी, pdp की नेता महबूबा मुफ्ती जो कह रही हैं, जो कर रही हैं, वो भी आप तक पहुंचाना और उन तमाम मूव्स को आपके साथ शेयर करना और ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। हम नज़र बनाए रखेंगे delimitation कमीशन की जब रिपोर्ट आएगी और उसके बाद क्या कहते हैं pdp के नेता और क्या कहती हैं pdp के अध्यक्ष, वो भी आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे।